यूपी से एक बड़ी खबर आ रही है। यूपी में बिजली कर्मियों की हड़ताल खत्म हो गई है। ऊर्जा मंत्री के आश्वासन के बाद हड़ताल खत्म की गई है। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। आपको बता दें, दो दिन से हड़ताल पर थे बिजली कर्मचारी, लेकिन आज ये हड़ताल खत्म कर दी गई है। तो यूपी में बिजली कर्मियों की हड़ताल आज खत्म हो गई है। संघर्ष समिति के संयोजक ने आंदोलन को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। सूबे के ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा और बिजली कर्मचारी नेताओं के बीच तीसरे राउंड की बैठक में बात बनी आखिरकार। इसके बाद कर्मचारियों ने हड़ताल खत्म करने का ऐलान किया और काम पर वापस जाने की बात कही है। आपको बता दें कि प्रदेश में पैंसठ घंटे से अधिक समय तक चले इस आंदोलन से जनता काफी परेशान थी। तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी से है, जहाँ पर योगी सरकार थोड़ी सख्त हुई और हड़ताल खत्म कर दी गई। ये बिजली कर्मचारी यहाँ पर दो दिन से हड़ताल पर बैठे थे, धरने पर बैठे थे, अपनी मांगों को लेकर काफी प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आज ये हड़ताल वापस ले ली गई है।
विद्युत कर्मचारियों के संगठनों का, विशेष रूप से संघर्ष समिति का यह आंदोलन खत्म करने के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मैं उनसे निवेदन करता हूँ कि अपने कर्मचारी मित्रों को तुरंत निर्देशित करें कि अपने अपने काम पर वो वापस लौटें। साथ ही वर्तमान आंदोलन के परिप्रेक्ष्य में जो कार्रवाइयाँ हुई हैं उन्हें भी वापस लेने का इनका निवेदन था, इनकी प्रार्थना थी। उस पर ध्यान रखते हुए मैंने यूपीपीसीएल के चेयरमैन को निर्देश दिया है कि उन कार्रवाइयों को भी वापस लिया जाए।
तो मैं आपको बता दें कि यूपी में बिजली कर्मियों की हड़ताल आज खत्म हो गई है। संघर्ष समिति के संयोजक ने आंदोलन को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा और बिजली कर्मचारी नेताओं के बीच तीसरे राउंड की बैठक में बात बनी। इसके बाद कर्मचारियों ने हड़ताल खत्म करने का ऐलान किया है और काम पर वापस जाने की बात कही है। तो उत्तर प्रदेश में बिजली कर्मियों की हड़ताल खत्म कर दी गई है। कर्मचारियों ने हड़ताल वापस ले ली है। ये हड़ताल दो दिन में वापस ले ली गई। ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने आश्वासन दिया है कि निलंबन खत्म होंगे।
तो तीन दिन की हड़ताल दो दिन में ही खत्म कर दी गई है। तो इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से, जहाँ पर बिजली कर्मियों की हड़ताल आज खत्म हो गई है। ऊर्जा मंत्री ने कहा कि कर्मचारियों पर दर्ज एफआईआर निलंबन वापस होंगे, कर्मचारियों पर किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं की जाएगी। इसके बाद कर्मचारियों ने यह हड़ताल तीन दिन की बजाय दो दिन में ही खत्म कर दी। हमारे संवाददाता अवनीश कुमार इस वक्त इस पूरे मामले पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अवनीश, ये बताइए कि कल कर्मचारी जो बर्खास्त किए गए थे, अब उनका क्या होगा और सरकार ने क्या आश्वासन दिया है?
जी बिल्कुल, देखिए 16 मार्च रात 10 बजे से ही ये हड़ताल जारी थी। लगातार देखा जा रहा था कि जो हड़ताली हैं और सरकार दोनों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा था और वार्ता की बात कही जा रही थी। तो कल से ही ये वार्ता चल रही थी और आज इस वार्ता का नतीजा निकला और नतीजा का ही हल है कि ये हड़ताल जो है वापस लेने का फैसला किया गया है। तो साफ है कि इसमें तमाम जो मांगे हैं उन मांगों पर भी बातचीत हुई है। जिन संविदा कर्मचारियों को बर्खास्त किया गया उनको फिर से वापस लेने का आदेश जारी कर दिया गया है और ऊर्जा मंत्री ने भी अपनी तरफ से आश्वासन दिया है कि जिन पर कार्रवाई हुई है उन पर अब आगे की कार्रवाई नहीं की जाएगी और जो भी मुकदमे किए गए हैं उनको वापस लिया जाएगा। हमारे साथ संघर्ष समिति से प्रभुनाथ राय भी हैं, उनसे हम जान लेते हैं कि किस तरीके से आज जो आंदोलन पूरा चला, आज जो वार्ता हुई है, किसको किस तरीके से देखते हैं इसको?
ऐसा है कि संघर्ष समिति के साथ जो है परसों से ही वार्ता चल रही है और कई राउंड वार्ता के बाद माननीय ऊर्जा मंत्री के साथ पैंसठ घंटे बाद हड़ताल के हमने अपना हड़ताल वापस लिया है। उसमें तीन बातें हुई हैं। माननीय ऊर्जा मंत्री ने कहा है कि जो समझौता हुआ है उसको हम लागू कराएँगे। एक दो मांगे हमारी और थी, ओबरा और अनपरा का जो और पारितोषण में निजीकरण हो रहा है उसके ऊपर वो बातचीत करेंगे। और तीसरी जो थी हमारे कर्मचारियों का इस हड़ताल के दौरान जो विक्टिमाइजेशन हुआ है उसमें विशेष तौर से संविदा कर्मचारी के और हमारे कुछ जूनियर इंजीनियर के खिलाफ, कुछ अधिशासी अभियंता के खिलाफ जो भी विक्टिमाइजेशन की कार्रवाई हुई है, जो भी एफआईआर प्रदेश में हुआ है, वो सब वापस लिए जाएँगे। और इसका आदेश उन्होंने उनके बगल में चेयरमैन पावर कॉरपोरेशन के थे, उनको उन्होंने कहा कि हमने निर्देशित कर दिया है। तो इस तरीके से हम समझते हैं कि जो हमारी बहत्तर घंटे की बात हड़ताल से हम वैसे भी वापस आते, क्योंकि हमारी नोटिस बहत्तर घंटे की थी। और जब कोई विक्टिमाइजेशन नहीं हो, क्योंकि कल संघर्ष समिति ने यही तय किया था कि अगर ये विक्टिमाइजेशन रहेगा तो हम अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएँगे। चूँकि विक्टिमाइजेशन नहीं हो रहा है इसलिए जो है हमने हड़ताल वापस ले ली है।
बड़ी संख्या में कार्रवाई भी हुई आप लोगों पे, उसको लेकर क्या बातचीत हुई?
वो सब कार्रवाई वापस होगी, ये तो माननीय ऊर्जा मंत्री ने कह दिया है।
तमाम जो लोग होते हैं उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अगर ख़ासतौर पे देखा जाए तो बिजली कर्मचारियों की जो हड़ताल होती है उससे कहीं ना कहीं व्यापार भी प्रभावित होता है, लाखों करोड़ रुपए का नुकसान होता है। आगे से इस तरीके के घटनाक्रम न हो, उसको लेकर भी कोई रणनीति बना रहे हैं?
ऐसा है, देखिए, ट्रेड यूनियन में क्या होता है कि ये टोकन हड़ताल होती है हमारी एकता को बनाए रखने के लिए, अपनी ताकत को दिखाने के लिए। अगर हम ये बहत्तर घंटे की हड़ताल न करते तो जो दो चार हमारे जो समझौते हुए थे लागू हुआ इस दौर में, या मुख्यमंत्री जी ने, ऊर्जा मंत्री जी ने कहा कि हम उसको क्रियान्वित कराएंगे, ये सब नहीं होता। इसलिए हमको ट्रेड यूनियन के लोगों को मजबूर किया जाता है। हम हड़ताल नहीं करना चाह रहे थे, हम तो बार-बार लोगों से यही कह रहे थे कि वो समझौते लागू हो जाएं, लेकिन हमको मजबूर किया गया कि हम सांकेतिक हड़ताल पर आएँ। और अगर ये सांकेतिक हड़ताल में विक्टिमाइजेशन जारी रहता तो हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल में चले जाते। लेकिन जनता का देखते हुए, ध्यान में रखते हुए हम लोग भी ये समझ रहे थे, हम भी जिस मोहल्ले में रहते हैं वहाँ लाइट नहीं आ रही, हमको भी पानी नहीं मिल रहा है, तो हम भी समझ रहे हैं परेशानी, और इसीलिए हम लोगों ने ये हड़ताल जो है पैंसठ घंटे के बाद वापस ले ली है।
तो साफ है कि जो हड़ताल थी उनमें जो मांगे थी उन मांगों पर सकारात्मक वार्ता हुई है और इसी का नतीजा है कि इस हड़ताल को समय से पहले ही वापस ले लिया गया है। और यह भी अपील की गई है कि जितने भी कर्मचारी हैं अपने उपकेंद्रों पर जाएं, जहां भी कोई फॉल्ट हुआ है, कोई समस्याएं आई हैं, उनको समस्याओं को दूर किया जाए ताकि जो इसके राहत है वो जनता को दिया जा सके।
जी अश्विन, सरकार ने काफी कड़ा रुख अपनाया था पूरे मामले पर, तो क्या इसको लेकर भी बिजली कर्मियों को ये लगा कि ठीक है हड़ताल वापस ले लेते हैं, इससे ज्यादा की और ज्यादा रुख कड़ा हो?
जी बिल्कुल, चलिए इस बात का जो सवाल है इसका जवाब हम प्रेमनाथ राय से ही ले लेते हैं। आप बताइए, सरकार ने काफ़ी सख्त कदम उठाया था, क्या ऐसा आप लोगों को लगा कि और ज़्यादा सख्ती हो सकती है इसलिए हड़ताल को वापस ले लिया?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम सिचुएशन का तलाश कर, मैंने कहा ना कि हमारी ताकत तो हमारी एकता है ना, हमारी एकता है, उसी एकता के आधार पर है। जब हमारा वैसे भी हड़ताल बहत्तर घंटे में ख़त्म हो जाती, हमने सात घंटा पहले इसीलिए ले लिया जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए, और सरकार ने हमसे कहा कि विक्टिमाइजेशन नहीं होगा, तो ये हम, हमारी जीत है, हार नहीं है।
लेकिन लगातार कहा जाता रहा है कि अनिश्चित काल तक ये हड़ताल चली जाएगी अगर सरकार लचीला नहीं होता है तो। लगातार जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही थी, जमा लगातार जो आंदोलन है वो उग्र होता हुआ दिखाई दे रहा था। यहाँ तक कि कहा गया कि जिनके खिलाफ नामजद एफआईआर उनकी गिरफ्तारी भी की जाए। ऐसे में कैसे संभव था कि ये आंदोलन उग्र नहीं?
नहीं, गिरफ्तारी होती है, तमाम आंदोलनों में गिरफ्तारी होती है। पिछली बार बिजली कर्मचारियों का आंदोलन चला था, उसमें भी गिरफ्तारी हुई थी। बाद में सरकार, आंदोलन का नतीजा बातचीत से, समझौते से ही निकलता है। तो ये बातचीत हुई है, समझौता हुआ है, वो अपनी जीत की बात करेंगे, हम अपनी जीत की बात करेंगे। लेकिन हम समझते हैं कि ये हमारा जो टोक सांकेतिक हड़ताल था बहत्तर घंटे का, वो सफल रहा और उसका असर भी है। जनता के अंदर भी हमारी मांगों के बारे में चर्चा हो रही है। हमारा जो निजीकरण का एजेंडा है 800 मेगावाट डोबरा और अनपरा का, वो जनता के बीच में चर्चा होगा, जनता तय करेगी कि वो सरकारी क्षेत्र में लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए। आप उसको निजी क्षेत्र में क्यों देना चाहते हैं, आप कारखाने को क्यों बेचना चाहते हैं, ये जनता के बीच में बहस होगी इस हड़ताल के माध्यम से। अगर हम ये हड़ताल न करते तो ये बहस न होता।
तो साफ है कि इस हड़ताल के क्या मायने हैं वो भी बताया गया, लेकिन इस हड़ताल से कितना असर है वो भी देखने को मिला। आगे इस तरीके की हड़ताल ना हो उसको लेकर सरकार और यूनियन की तरफ से कोई ना कोई रास्ता निकाला जा रहा है ताकि जो सकारात्मक कदम उठाया गया है उसको आगे बढ़ाया जा सके और भविष्य में इस तरीके की हड़ताल न करनी पड़े, इसको लेकर भी सरकार मंथन कर रही है। लगातार जो चौदह मांग रखी गई थी उन चौदह मांगों पर ऊर्जा मंत्री ने वार्ता करने का आश्वासन दिया है, उसे आगे बढ़ाने का आश्वासन दिया है। तो साफ है कि आने वाले दिनों में ये देखना होगा कि जो ये मांग है उन मांगों पर कितना विचार होता है, उसको कितना आगे बढ़ाया जाता है और ये जो कर्मचारी यूनियन संगठन है ये कितना इससे संतुष्ट होती है।
जो जाहिर सी बात है कि अधिक समय तक चले इस आंदोलन से जनता भी काफी परेशान थी। शुक्रिया अश्विन आपका इस पूरी बातचीत के लिए।